हेलो दोस्तो राम राम किसान बायों स्वागते आपका जगी ब्लोक में एक नई वीडियो के साथ दोस्तो आपके लेके आ चुका हूँ एक नए तरीके की वीडियो वीडियो को ध्यान से देखना दोस्तो आपके अपने चैनल जगी ब्लोक पे दोस्तो वीडियो में आपको द यह नदी से पार करी है यह नहर बहुत लंबी नहर है इसमें पानी के वज़े से कोई रास्ता नहीं होगा तो क्यों काटने के लिए यह कमपैन जो है इस नदी से पार करी जा रही है दोस्तों ध्यान से वीडियो देखना ऐसी वीडियो आपने पहले कभी नहीं देखी होगी आपके लिए क मेंगे आज चुका हूँ दोस्तों यह नहीं वीडियो ये बता देता हूं दोस्तों वीडियो कहा की है यह वीडियो दोस्तों पाकिस्टान एरिया की वीडियो है जो कि ताकि ये किसान भाईयों ने जुबार लगाया है तो नाव जूंड करके बोर्ड तो उसमें ये कमपैंड लोड करी जारी है आप देख पारे होंगे तो ये लोड करके इसको पार निकारी जाएगी इस नाले से उसके बाद किहों कटाई शुरू होगी तो ये देखो य कि चढ़ादी है और इसको चढ़ा के जो कि पार लिए पार ले काला जाएगा बोर्ड से और देखो इतनी मतलब कि बोर्ड में इतनी वो है सम्ता कम सो कूंडल बजन होता है एक कमपाइंड में तो सो कूंडल तो दो नाव दो बोट जाउंड करके उसमें लाद के इसको फार ले आ जाएगा इसलिए ये नाव में लादी जा रही है दोस्तो रास्ता नहीं है इस नदी के पार जाने का इसमें पानी बहुत है तो पानी के वज़े से ये कमपैन नहीं जा सकती है तो इसलिए ये नाव में लोड करके कमपैन को फार निकाला जा रहा है दोस्तों ये वीडियो है पाकिस्तान एरिया पाकिस्तान में नदी है ये दोस्तों मैंने ये वीडियो देखी थी मैंने का अपने दोस्तों को दिखाई जाए वीडियो अपने मेंब्रों को दिखाई जाए अपने फैमली को दिखाई जाए वीडियो मैंने इसलिए दोस्तों तुम्हारे लिए एक वीडियो बनाई है तो यह देख पारे होंगे यह कमपैन है न्यू लैंड की इसमें देखो यह बोड में अब लोड कर दीगे यह इसको अच्छी तरह से बांदा जाएगा ताकि कमपैनी तरह दर हिले ना हिलने से ऐसा होता है कई बार हिल जाए तो यह जो है पानी में गिल सकती है यह पानी में ना गिरे इसको अच्छी तरह से बांदा जाएगा और यह बोड जो है इंजन वाली है यह तो इंजन चलाया जाएगा उसके पार निकाल रहे हैं दोस्तों पार निकाल रहे हैं तोसमें Hem कटाई शुरूं करेंगे यह राष्टा ना होने की वज़े से यह जो बार दिमाग लगाया है तो देखो किसाथ भाई क्या क्या कर सकते हैं यह मैं तो नहीं है वीडियो कहीं की भी हो और आपको जो चीज अच्छी लगे वो दिखाता हूँ मैं आप इसको वीडियो दियान से देखना ठीक है दोस्ते